Hello friends, welcome to my channel. Friends, ये जो आप देख रहे हो कि pressure transmitter है और आज मैं आपको इस वीडियो में ये pressure transmitter की जो कैलिब्रेशन किस तरह करते हैं, यानी कि pressure transmitter की जो बेसिक कैलिब्रेशन किस तरह होता है और ये transmitter किस तरह काम करता है और ये transmitter की जो आउटपुट और इनपुट सिग्नल, यानी कि इसका जो आउटपुट सिग्नल जो कि मिली एम्पियर है और इसका जो इनपुट सिग्नल जो कि pressure है, यानी कि pressure से किस तरह इसका जो आउटपुट सिग्नल वेरी करता है, मैं आपको इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूंगा। Friends, ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखिए। अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूँगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। Friends, सबसे पहले चलिए जो pressure transmitter है, pressure transmitter किस तरह काम करता है मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ। Friends, ये जो हमारा pressure transmitter होता है, pressure transmitter के अंदर एक जो यहाँ पर डायफ्राम लगा हुआ होता है, ओके। और ये डायफ्राम के साथ एक जो हमारा प्रेशर ट्रांसड्यूसर भी लगा हुआ होता है। और ये ट्रांसड्यूसर क्या करता है Friends, जो कि हमारा फिजिकल क्वांटिटी जो कि इसे pressure आता है, pressure को ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल पे कन्वर्ट कर देता है, ओके। और ये pressure transmitter में आपको यहाँ पर एक जो सिंगल पोर्ट देखने को मिलेगा, ओके। और इसी सिंगल पोर्ट से ये जो pressure transmitter को हम pressure देते हैं, ओके। और pressure देने के कारण से क्या होता है Friends, ये transmitter में यहाँ पर एक जो डायफ्राम लगा हुआ होता है और ये डायफ्राम जो कि हमारा प्रेशर ट्रांसड्यूसर के साथ कनेक्शन होता है, ओके। और ये ट्रांसड्यूसर क्या करता है Friends, जो ये pressure transmitter की जो फिजिकल क्वांटिटी में जो pressure आता है, ये pressure को ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल यानी कि वोल्टेज फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, ओके। और ये pressure transmitter का अंदर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है और ये इलेक्ट्रॉनिक सर्किट क्या करता है Friends, ये ट्रांसड्यूसर में जो वोल्टेज फॉर्म में जो सिग्नल निकलती है, ये वोल्टेज को करंट सिग्नल में कन्वर्ट करके जो कि हमारा डीसीएस और पीएलसी सिस्टम को सेंड करता है, ओके। यानी कि ये जो transmitter हमारा इस तरह काम करता है, ओके। चलिए अभी Friends मैं आपको इसका जो कैलिब्रेशन के बारे में बताता हूँ। Friends, चलिए अभी मैं आपको ये जो pressure transmitter किस तरह कैलिब्रेशन करते हैं और कैलिब्रेशन करने के लिए किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये जो transmitter की जो आउटपुट सिग्नल और इनपुट सिग्नल क्या है और ये किस तरह काम करते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। Friends, जो हमारा pressure transmitter है, pressure transmitter को कैलिब्रेशन करने के लिए मेनली आपको तीनों चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, ओके, जो कि मैं आपको मैनुअली कैलिब्रेशन करने के लिए बता रहा हूँ, ओके। आपको सबसे पहले एक जो मल्टीमीटर चाहिए जो कि हमें मिली एम्पियर मेजर करने के लिए, ओके। और उसके बाद आपको एक जो हैंड पंप चाहिए और उसके साथ लगा हुआ एक जो pressure गेज चाहिए, ओके। यानी कि ये जो हमारा स्टैंडर्ड होना चाहिए, यानी कि जो pressure गेज हमारा स्टैंडर्ड वाला pressure गेज ये जो pressure पंप के साथ हम लगाना चाहिए, ओके। और सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो हैंड पंप हमारा होता है, ये हैंड पंप के साथ आपको ये जो pressure गेज जो कि हमारा स्टैंडर्ड वाला जो pressure गेज होता है, pressure गेज को आपको लगा देना है, ओके। और ये हैंड पंप में क्या होता है Friends, हैंड पंप में एक जो आपको जो यानी कि जो होस पाइप आपको देखने को मिलेगा, ओके। और जैसे ही मैंने आपको बताया, ये जो हमारा transmitter होता है यानी कि pressure transmitter में आपको जो सिंगल पोर्ट देखने को मिलता है, ओके। आपको क्या करना है Friends, ये जो pressure transmitter के साथ इस तरह आपको जो ये जो होस पाइप आपको लगा देना है, ओके।
Friends ये जो हमारा pressure पंप है, pressure पंप को pressure transmitter के साथ कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है Friends, ये जो pressure गेज को आपको जीरो कर देना है। ओके, जीरो करने के बाद आपको क्या करना है, जो हैंडी टाइप का हमारा जो pressure पंप है आपको इसमें pressure जनरेट करना है। ओके, pressure जनरेटर कैसे करते हैं Friends, ये जो हमारा हैंडी टाइप का जो pressure पंप है, pressure पंप को जैसे आप इसे प्रेस करोगे इसमें आपका जो pressure इंक्रीज करता जाएगा। ओके, और इसी अकॉर्डिंग Friends ये जो हमारा pressure transmitter के साथ आपको जो pressure मैच करना है। ओके, सपोज ये जो हमारा pressure transmitter है, pressure transmitter का रेंज जो है जीरो से लेके 200 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। ओके, आपको सबसे पहले क्या करना है Friends, इसमें जो चार स्टेप होता है। ओके, सबसे पहले इसमें एक जो जीरो होता है, उसके बाद आपको चार स्टेप से pressure देना है। ओके, यानी कि 25%, 50% और 75% और 100%। ओके, यानी कि 200 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर की जो pressure रेंज है, pressure रेंज के आपको जो सबसे पहले आपको जो 25% देना है। ओके, यानी कि 50 केजी देना है। यानी कि जो हैंडी पंप से आपको जो 50 केजी पर सेंटीमीटर की जो pressure जनरेट करना है, जो कि ये जो pressure गेज में आपको शो करेगा। ओके, और उसके बाद आपको क्या करना है, इसके साथ मैच करना है। ओके, यानी कि इसमें आपको जो 50 केजी की pressure सेट करना है। ओके, जब ये हैंड पंप को आप प्रेस करोगे इसमें आपको जो 50 केजी जब pressure जब हो जाएगा आपको स्टॉप कर देना है और उसी वक्त आपको क्या करना है Friends, इसके साथ आपको कंपेयर करना है। ओके, यानी कि जो transmitter में आपको देखना है, इसमें अगर आप 50 केजी की pressure दे रहे हो तो इसमें आपको कितना शो कर रहा है। ओके, अगर ज़्यादा शो करता है या फिर कम शो करता है तो इसमें आपको जो एरर माना जाएगा। ओके, और उसी अकॉर्डिंग आपको क्या करना है Friends, ये जो हमारा मल्टीमीटर इसमें लगा के आपको जो मिली एम्पियर मेजर करना है। ओके, यानी कि इसी pressure से आपको मिली एम्पियर मेजर करना है, जो कि हमारा 25% यानी कि 50 केजी पे आपको जो 8 मिली एम्पियर मिलना चाहिए। और इसी तरह जो कि हमारा 50% पे आपको जो 12 मिली एम्पियर और 75% पे आपको जो 16 मिली एम्पियर। और उसी अकॉर्डिंग क्या करना है Friends, ये जो यहाँ पर जो मल्टीमीटर लगा होता है, मल्टीमीटर से मिली एम्पियर मेजर करना होता है। ओके, और ये जो मिली एम्पियर जो मेजर करते हैं Friends, चलिए अभी मैं आपको बता देता हूँ। Friends जैसे मैंने आपको बताया, ये जो हमारा pressure transmitter है, pressure transmitter की जो रेंज है Friends जीरो से लेकर 200 केजी पर सेंटीमीटर की स्क्वायर है। ओके, और उसी अकॉर्डिंग Friends क्या होता है Friends, हमारा जो आउटपुट की जो सिग्नल होता है यानी कि जो करंट होता है, ये हमारा जो जितने सारे transmitter होता है ये फोर टू लेकर ट्वेंटी मिली एम्पियर तक इसका जो आउटपुट रेंज जो हमें देता है। ओके, यानी कि जो फोर मिली एम्पियर जो हमें जो pressure transmitter जो जीरो कंडीशन में होगा ये आपको जो फोर मिली एम्पियर देगा। ओके, और इसी तरह जैसे जैसे ये जो pressure इंक्रीज करता जाएगा और इसी तरह ये जो हमारा मिली एम्पियर भी जो कि हमारा इंक्रीज करता जाएगा, जो कि अप टू ट्वेंटी मिली एम्पियर तक ये इंक्रीज करता जाएगा। ओके, चलिए अभी मैं आपको डिटेल्स समझा देता हूँ। Friends इसके बारे में और बताने से पहले मैं आपको और एक चीज़ों के बारे में बता देना चाहूँगा। देखिए Friends, ये जो आप देख रहे हो सीमेंस का टेम्परेचर Transmitter, ओके, और ये टेम्परेचर Transmitter किस तरह कैलिब्रेशन करते हैं, यानी कि hart communicator लगा के इसमें जो L R B, U R B और इसमें जीरो ट्रिपिंग कैसे करते हैं और ये transmitter की जो सेंसर कनेक्शन किस तरह करते हैं और इसमें जो पावर सप्लाई किस तरह देते हैं Friends, वो सब वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर रखा हूँ और कुछ वीडियो की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, आप लोग वो लिंक पर क्लिक करके वो सब वीडियो देख सकते हैं। और इसी तरह Friends ये जो आप देख रहे हो, देखिए Friends ये जो आप देख रहे हो मैनिफोल्ड, ओके, यानी कि ये different type of manifold. Okay, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ Friends, ये जो मैनिफोल्ड हम जो pressure transmitter और डिफरेंशियल pressure transmitter यानी कि जितने सारे transmitter हम क्यों लगाते हैं और ये मैनिफोल्ड का काम क्या है Friends, और इसका जो वर्किंग यानी कि जो खोलने की और बंद करने की जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस के बारे में मैं आपको जो बहुत जल्दी वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। ओके, और चलिए Friends, जो कि मैंने आपको pressure transmitter के बारे में बता रहा था, इसका जो कैलिब्रेशन की रेंज के बारे में चलिए अभी मैं आपको बता देता हूँ। और देखिए Friends, जो कि मैंने आपको बता रहा था, ये जो हमारा pressure transmitter है, pressure transmitter में ये साइड जो है हमारा pressure की स्केल है और ये साइड जो हमारा करंट की यानी कि मिली एम्पियर की स्केल है। ओके, और चलिए Friends, अभी मैं आपको पूरा स्टार्टिंग से बताता हूँ। देखिए Friends, जैसे मैंने आपको बता रहा था, जो कि हमारा transmitter है, pressure transmitter की जो कैलिब्रेटर रेंज जो है जीरो से लेकर टू हंड्रेड तक के जी पर सेंटीमीटर की स्क्वायर में इसका जो कैलिब्रेट किया गया है। ओके, और इसी तरह Friends, ये जो हमारा करंट की जो आउटपुट है Friends, जितना सारा transmitter होता है आपको जो फोर से लेकर ट्वेंटी मिली एम्पियर तक इसका जो आउटपुट आपको मिलता है। ओके, यानी कि जब हमारा transmitter के अंदर बिल्कुल pressure नहीं होगा, यानी कि जीरो होगा, तब आपको जो transmitter में फोर मिली एम्पियर देखने को मिलेगा। ओके, और इसी तरह Friends, ये जो हमारा transmitter में हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, यानी कि ये जो transmitter की जो अंदर जो कि pressure आपका जो ऊपर रेंज वैल्यू तक इसमें जो पहुंच जाएगा, तब आपको जो ट्वेंटी मिली एम्पियर की आपको जो सिग्नल मिलेगा। ओके, और इसी तरह Friends, जब हम transmitter की जो कैलिब्रेशन करते हैं, आपको सबसे पहले ये जो जीरो ट्रिम कर देना है। ओके, यानी कि जीरो ट्रिम मतलब ये जो हमारा transmitter है, transmitter में आपको जो पूरा जीरो ट्रिम करने के बाद आपको जो बिल्कुल इसमें जो वैल्यू कुछ भी शो नहीं करना चाहिए। ओके, और उसी वक्त आपको क्या करना है, चेक करना है, उसी वक्त आपको जो फोर मिली एम्पियर आपको जो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। ओके, और उसके बाद आपको क्या करना है, धीरे धीरे ये जो हमारा transmitter है, transmitter में जो कि हमारा जो pressure यानी कि जो हमारा transmitter के साथ जो कि हमारे जो pressure पंप लगा हुआ होता है, इसमें आपको जो pressure देना है। ओके, यानी कि सबसे पहले आपको जो 25% इसमें जो pressure देना है। ओके, यानी कि 50 केजी आपको जो pressure देना है। ओके, यानी कि जो हमारा transmitter की जो रेंज है जीरो टू लेकर टू हंड्रेड के जी पर सेंटीमीटर की स्क्वायर है, और आपको जो 25% में आपको जो 50% आपको जो pressure देना है। ओके, यानी कि 50 केजी आपको जो pressure देना है। ओके, और उसी वक्त आपको क्या करना है, ये जो transmitter के साथ आप जो मल्टीमीटर लगा हुआ है उसमें आपको चेक करना है, इसमें आपको जो एट मिली एम्पियर आपको जो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। ओके, और उसी तरह आपको जो ग्रेजुअली इसमें आपको जो इंक्रीज करता रहना है। ओके, यानी कि फिफ्टी परसेंट, उसके बाद सेवेंटी फाइव परसेंट और उसके बाद हंड्रेड परसेंट यानी कि टू हंड्रेड के जी पर सेंटीमीटर की स्क्वायर इसमें आपको जो pressure देना है। और उसी टाइम आप जो मेजर करोगे यानी कि मल्टीमीटर पे आपको जो मिली एम्पियर जो मिलना चाहिए ट्वेंटी मिली एम्पियर मिलना चाहिए। ओके, और इसी तरह इसका जो कैलिब्रेशन करते हैं, यानी कि इसी तरह कैलिब्रेशन करने के टाइम में अगर इसमें अगर थोड़ा सा भी कम दिखाता है, यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट में आपको जो सिक्सटीन मिली एम्पियर जो दिखाना चाहिए उसमें अगर कम दिखाता है या फिर ज़्यादा दिखाता है, और इसी तरह हंड्रेड परसेंट में आपको जो ट्वेंटी मिली एम्पियर के जगह पर अगर आपको जो कम दिखाता है, यानी कि इसमें जो कम मिली एम्पियर दिखाता है या फिर ज़्यादा मिली एम्पियर दिखाता है, यह हमारा जो एरर माना जाता है। ओके, और Friends मैं आपको और एक बात बता देना चाहूँगा, जो कि हमारा transmitter होता है, transmitter में जो एल आर बी और यू आर बी जो होता है Friends, लोअर रेंज वैल्यू और ऊपर रेंज वैल्यू। ओके, यानी कि जो हमारा ऊपर रेंज वैल्यू। ओके, यानी कि जो transmitter में जो एल आर बी जो होता है Friends, जहाँ पर हमारा जो transmitter जो होता है रीड करना स्टार्ट करता है, उसे हम जो एल आर बी बोलते हैं। ओके, और इसी तरह Friends जो कि हमारा transmitter में जो ऊपर रेंज वैल्यू होता है, यानी कि हमारा जो transmitter की जो कैलिब्रेटेड रेंज जो हमें जो प्रोवाइड किया जाता है, यानी कि मैक्सिमम जो प्रोवाइड किया जाता है वो हमारा जो ऊपर रेंज वैल्यू कहा जाता है। ओके, और इसी तरह Friends हमारा जो transmitter में दो रेंज होता है, एक जो होता है यू आर बी यानी कि ऊपर रेंज वैल्यू, और दूसरी जो होता है यू एस एल यानी कि ऊपर सेट लिमिट। और इसी तरह लोअर मेजरमेंट करने के लिए Friends जो होता है हमारा जो एल आर बी यानी कि लोअर रेंज वैल्यू, और उसके नीचे जो होता है एल एस एल यानी कि लोअर सेट लिमिट।
यूएसएल यानी कि ऊपर साइड लिमिट और एलएसएल यानी कि लोअर साइड लिमिट, ये दोनों क्या होता है Friends उसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और उसके साथ साथ उस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ये जो हमारा इनपुट स्पान जो क्या होता है, ये स्पान किस तरह कैलकुलेट करते हैं उसके बारे में मैं आपको जो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। Friends अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा था या फिर ये वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you for watching my video. Bye bye.